सो Hello Guys, मेरा नाम है Sajid Saifi and you are watching Gyan Drops. Well दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से अपने यस बैंक के क्रेडिट कार्ड का पिन जनरेट कर सकते हैं घर बैठे। कुल मिला के अगर आपके पास अगर यस बैंक का क्रेडिट कार्ड अभी अभी आपको रिसीव हुआ है और आप उसके पिन को बनाना चाहते हैं तो आप ये काम घर बैठे बहुत ही ईजिली कर सकते हैं। आप ये काम यस बैंक की वेबसाइट पे जाके भी कर सकते हैं, यस बैंक की एप्लीकेशन के अंदर भी जाके कर सकते हैं। और यस बैंक ने एक नई एप्लीकेशन को लॉन्च किया है और मैं आपको बताऊंगा कि आप उस एप्लीकेशन को किस तरह से कहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और आज जो हम अपने यस बैंक के क्रेडिट कार्ड का पिन जनरेट करने वाले हैं, यानी कि पिन बनाने वाले हैं, हम यस बैंक की नई एप्लीकेशन के जरिए बनाएंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइज इसके लिए सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर पे जाना है और गाइज आपको गूगल प्ले स्टोर पर आने के बाद सबसे पहले आपको iRis by Yes Bank के नाम से एक एप्लीकेशन देखने को मिलेगी। सिंपली आपको इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल कर लेना है और यस बैंक की तरफ से लॉन्च की गई ये नई एप्लीकेशन, आप यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा स्मूथ वर्क करती है। यस बैंक की जो पुरानी एप्लीकेशन थी वो मुझे सच में इतनी ज़्यादा पसंद नहीं थी, वो बहुत ज़्यादा लोड लेती थी। लेकिन ये जो नई एप्लीकेशन है जो कि iRis के नाम से यस बैंक ने लॉन्च की है, ये काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है और इसके अंदर जो आपका एक्सपीरियंस होने वाला है वो काफ़ी ज़्यादा कमाल का होने वाला है। और इसके ज़रिए ही हम अपने यस बैंक के क्रेडिट कार्ड का पिन अभी जनरेट करके देखेंगे। और आपको सबसे पहले स्टेप में करना यह है कि आपको प्ले स्टोर से इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल कर लेना है और इस एप्लीकेशन के ऊपर आपको अपना अकाउंट बना लेना है। अकाउंट बनाना बहुत ही ज़्यादा ईजी है। जब आप इस एप्लीकेशन को फर्स्ट टाइम ओपन करते हैं तो इस एप्लीकेशन के ऊपर आप अपने डेबिट कार्ड से या फिर क्रेडिट कार्ड से या फिर अपनी नेट बैंकिंग के थ्रू लॉगिन कर सकते हैं। खैर ये बहुत ज़्यादा आसान है, मुझे उम्मीद है कि आप ये काम कर लेंगे। एंड उसके बाद आपको इस एप्लीकेशन के अंदर लॉगिन कर लेना है। एंड जैसे ही आप इस एप्लीकेशन के अंदर लॉगिन कर लेते हैं तो लॉगिन करने के बाद आपको इसका इंटरफेस कुछ इस तरह देखने को मिलेगा। बॉटम में आपको यहाँ कुछ ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। सिंपली आपको जो ये मोर का ऑप्शन देखने को मिल रहा है बॉटम में, आपको मोर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। एंड जैसे ही आप मोर के ऑप्शन को क्लिक करते हैं तो इसका जो मेनू है वो आपके सामने ओपन हो जाएगा। एंड उसके बाद यहाँ आपको थर्ड नंबर पर जो कार्ड का ऑप्शन शो हो रहा है, सिंपली आपको कार्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। एंड उसके बाद यहाँ से आप क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड दोनों को ही काफी ईजिली मैनेज कर सकते हैं। फिलहाल हम यहाँ पर अपने क्रेडिट कार्ड का पिन जनरेट करने वाले हैं, तो इसके लिए हम क्रेडिट कार्ड पर क्लिक करेंगे। एंड क्रेडिट कार्ड पर क्लिक करने के बाद यहाँ आपके सामने एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा और इसके अंदर आपका जो कार्ड है वो आपको शो होने लगेगा, जो कि आपका वर्चुअल क्रेडिट कार्ड होगा। एंड उसके बाद यहाँ आपको मैनेज पे क्लिक करना है। एंड जैसे ही आप मैनेज पे क्लिक करते हैं तो मैनेज पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाएंगे, जिसमें कि थर्ड नंबर पर आपको एक जनरेट पिन के नाम से ऑप्शन शो हो रहा होगा। बस आपको जनरेट पिन वाले ऑप्शन को क्लिक करना है। एंड उसके बाद आप यहाँ पर अपनी मर्जी का सिक्स डिजिट का पिन एंटर कर सकते हैं। चलिए फिलहाल मैं यहाँ पर एक पिन को एंटर कर देता हूँ। तो गाइज यहाँ मैंने अपना फोर डिजिट का पिन सेट कर दिया है। तो गाइज जैसे ही आप यहाँ पिन सेट कर देते हैं तो पिन सेट करने के बाद आपको बॉटम में प्रोसीड का एक ऑप्शन मिलेगा, बस आपको इस पर क्लिक करना है। एंड जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ आपकी जो नेट बैंकिंग का जो एम पिन आपने ऑलरेडी पहले से आप यूज कर रहे हैं, या फिर अगर आप न्यू न्यू नेट बैंकिंग अगर ओपन कर रहे हैं अपने यस बैंक के ऊपर, तो यहाँ आपको एक एम पिन बनाना होता है। तो सिंपली यहाँ आपको अपना एम पिन एंटर करना है। चलिए मैं एम पिन को एंटर कर देता हूं।
और जैसे ही आप एम पिन पे क्लिक करते हैं तो एम पिन पे क्लिक करने के बाद यहाँ आपको कंफर्म पे क्लिक कर देना है। सो फाइनली गाइज हमारे यस बैंक के क्रेडिट कार्ड का जो पिन है वो सक्सेसफुली जनरेट हो चुका है, यानी कि हमने पिन बना लिया है। एंड जैसा कि आप बॉटम में देख भी रहे हैं, बॉटम में यहाँ हमें सक्सेसफुली का मैसेज भी शो होने लगा। बस आपको सिंपली ओके पे क्लिक करना है और ओके पे क्लिक करने के बाद आपका जो काम है वो अभी ख़त्म हो चुका है और आप अपने क्रेडिट कार्ड को अब कहीं भी ऑनलाइन यूज़ कर सकते हैं किसी भी तरह के ट्रांजैक्शन के लिए। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही था और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो को फिनिश करते हैं और मिलते हैं ठीक इसी तरह की एक और न्यू वीडियो के साथ।